नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं प्रियदर्शन। bihar में NDA के घटक दलों के बीच लोकसभा चुनाव को लेकर सीटों के बंटवारे पर पेंच फंसा हुआ है और इसमें सबसे बड़ा पेंच चिराग पासवान और उनके चाचा pashupati paras के बीच फंसा है, जिनके बीच मुख्य रूप से हाजीपुर संसदीय सीट को लेकर के एक बड़े उलझन वाली स्थिति है। दरअसल bihar में लोकसभा की 40 सीटें हैं और पिछली बार के लोकसभा चुनाव यानी कि वर्ष 2019 में NDA के खाते में उनचालीस लोकसभा की सीटें आई थी। वर्ष 2024 में एक बार फिर से NDA वैसा ही प्रदर्शन bihar में करना चाहती है, लेकिन इस बार bihar में जो NDA का गठबंधन है वह कुछ अलग किस्म का है। यहाँ इस बार भारतीय जनता पार्टी और जदयू के अतिरिक्त लोजपा अब दो धड़ों में बंट चुकी है और दोनों फिलहाल NDA में है। इसके अतिरिक्त जीतन राम मांझी की पार्टी हम और उपेंद्र कुशवाहा भी NDA के साथ हैं। तो ऐसे में सीटों के बंटवारे को लेकर के तमाम दलों के बीच जो माथापच्ची जारी है, उसमें जैसा मैंने आपको बताया कि सबसे बड़ी उलझन NDA के मुख्य घटक दल लोजपा के दोनों धड़ों में है, यानी कि चिराग पासवान और pashupati paras. और अब इसे लेकर के जो एक बड़ी खबर सामने आ रही है उसके अनुसार हाजीपुर सीट पर इन दोनों चाचा भतीजे के बीच रार बना हुआ है और न तो pashupati paras एक कदम पीछे हटने को तैयार हैं और न ही चिराग पासवान हाजीपुर से अपना दावा छोड़ने को तैयार हैं, क्योंकि उनके पिता रामविलास पासवान ने हाजीपुर संसदीय सीट से लंबे अरसे तक अपने लोकसभा सदस्यता रखी। दरअसल अब इसी को लेकर के bihar में BJP ने अपने तमाम सहयोगी दलों के साथ एक बातचीत का क्रम शुरू किया है। BJP ने केंद्रीय मंत्री pashupati paras से संपर्क किया है। दरअसल pashupati paras ने bihar के प्रभारी और भारतीय जनता पार्टी के महासचिव विनोद तावड़े से सीट शेयरिंग को लेकर के मुलाकात की है। pashupati paras ने विनोद तावड़े से कहा है कि मैं हाजीपुर से ही चुनाव लड़ूंगा और सूत्रों के मुताबिक विनोद तावड़े ने pashupati paras के सामने प्रस्ताव रखा था कि चिराग पासवान और उनकी पार्टी एक बार फिर से एक हो जाएं। यानी कि भाजपा का मानना है कि bihar में लोजपा की और NDA की बेहतरी के लिए चिराग पासवान और pashupati paras एक हो जाएं, लेकिन pashupati paras ने दो टूक साफ कह दिया है कि अब एक होना संभव नहीं है, मेरा रास्ता अलग है और भतीजे चिराग का रास्ता अलग है। हालांकि चिराग पासवान NDA में रहें, इसे लेकर के pashupati paras का कोई विरोध नहीं है, लेकिन दोनों दल एक हो जाएंगे इसके लिए pashupati paras तैयार नहीं है। इतना ही नहीं, चिराग पासवान को लेकर के जो pashupati paras हैं उन्होंने यह भी साफ कह दिया है कि हाजीपुर सीट से वही चुनाव लड़ेंगे और उनका ही दावा है। लेकिन इन सबके बीच एक और बड़ी खबर जो सामने आ रही है उसके अनुसार चिराग पासवान के साथ भी अब भारतीय जनता पार्टी के नेता मुलाकात कर रहे हैं। तीन दिन पहले ही कहा गया कि मंगल पांडे ने pashupati paras से मुलाकात की थी और उसके बाद मंगल पांडे की जो मुलाकात हुई उसमें जब हाजीपुर सीट पर pashupati paras ने दावा सेट किया तो उसके बाद अब चिराग पासवान और मंगल पांडे की भी मुलाकात होने की खबर है। सूत्रों का कहना है कि दोनों के बीच भी चिराग जो हाजीपुर सीट है उसी सीट को लेकर के बातचीत हुई थी और pashupati paras, चिराग पासवान दोनों के संपर्क में BJP के पूर्व अध्यक्ष मंगल पांडे हैं, यानी कि pashupati paras और चिराग पासवान दोनों में बेहतर समन्वय स्थापित करने की जिम्मेदारी जिस शख्स के ऊपर डाली गई है उनका नाम है मंगल पांडे। और मंगल पांडे को यह जिम्मेदारी दी गई है कि आप दोनों को एकजुट कीजिए, एक साथ कीजिए और उसके बाद bihar में NDA के सीटों का बंटवारा होगा। तो NDA के घटक दलों के बीच सीटों का बंटवारा कब होगा, ये जो एक बड़ा सवाल बना हुआ है, इस पर जो सबसे बड़ी खबर सामने आई है उसके अनुसार सीटों के बंटवारे में सबसे बड़ा पेंच ही चिराग पासवान और pashupati paras के बीच जो तकरार है, दोनों में मतभेद है, दोनों में जो एक तरीके से कहा जाए कि पारिवारिक तौर पर भी अलग-अलग किस्म की बातें सामने आई हैं, तो उसी को लेकर है। और जब तक चाचा भतीजे के बीच में कोई फार्मूला भाजपा सेट नहीं कर लेती तब तक NDA में सीटों का बंटवारा भी रुका रहेगा। और विशेषकर हाजीपुर जो संसदीय क्षेत्र है उसके लिए नाक की लड़ाई pashupati paras और चिराग बना चुके हैं। देखना होगा कि तमाम मुद्दों पर आगे क्या अपडेट आएगा, लेकिन आपको यह बताकर छोड़े जा रहे हैं कि NDA में चाचा और भतीजा के बीच यह साफ हो चुका है कि दोनों एक नहीं होंगे। pashupati paras ने साफ तौर पर ये बातें कही हैं।